Diffusion के बारे में अगर देखेंगे तो बेसिकली ये एक फिजिक्स का कंसेप्ट है, ठीक है। तो फिजिक्स का कंसेप्ट है तो डरने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, पहले मैं समझा देता हूँ जो लोग भी फिजिक्स बैकग्राउंड के हैं ताकि उनको बेटर तरीके से समझ में आ जाए और फिर आर्ट वाले तरीके से देखेंगे। होता क्या है देखिए Diffusion में कि जब भी कोई लो कंसंट्रेशन से, मान लेते हैं कि this is a permeable membrane, कि इसके आर पार कोई चीज़ जा सकती है, तो मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई चीज़ लो कंसंट्रेशन की है और यहाँ पर मान लेते हैं कि हाई कंसंट्रेशन की कोई लिक्विड है या फिर कोई भी मैटर है, तो होगा क्या कि ये दोनों आपस में एक्सचेंज करेंगे मटेरियल का, मतलब कि कंसंट्रेशन का। सपोज यहाँ पर इसका पीएच जो है वो थ्री है और यहाँ पर इसका पीएच मान लेते हैं कि फाइव है, तो ये दोनों आपस में इक्विलिब्रियम मेंटेन करेंगे, या फिर यहीं पर आप लोगों ने पढ़ा होगा may be chemical equilibrium, chemistry का टॉपिक होता है जो कि इलेवेंथ क्लास में पढ़ाया जाता है। तो इस तरीके से दोनों आपस में इक्विलिब्रियम में आएंगे और हो सकता है कि 3.5, 3.6 के नियर अबाउट में इनका एक फाइनल पीएच हो जाए। अब यहाँ पर क्या होगा कि मटेरियल का एक्सचेंज होगा, कोई मटेरियल जो लो कंसंट्रेशन वाली होगी वो हाई में जाएगी और इस तरीके से आपस में दोनों की एक इक्विलिब्रियम मेंटेन होगी। तो यहाँ पर जो भी प्रोसेस हो रही है, यहाँ से यहाँ जो मटेरियल जा रहा है वो किसके थ्रू जा रहा है, उसी को हम लोग बोलते हैं Diffusion। सिंपल टर्म में अगर बात करें तो Diffusion का मतलब होता है एक्सचेंज ऑफ मटेरियल्स, एक्सचेंज या फिर आप इसी को बोल सकते हैं कि transfer of material, transfer of material to achieve the equilibrium, इसी को बोलते हैं हम लोग Diffusion। This is quite simple thing जिसको कि आप लोग जानना है। क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर में इस Diffusion का हम लोग यहाँ geography में क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करने वाले हैं। देखिए geography में हम लोग यूज़ करने वाले हैं इस Diffusion का इन टर्म्स ऑफ सोशल या फिर इकोनॉमिक कंसेप्ट आप बोल सकते हैं। अब इस सोशल या इकोनॉमिक का कंसेप्ट का मतलब क्या है, होता क्या है कि मान लेते हैं कि कोई भी, अ, सपोज पॉलिटिकल अफेयर है या फिर कोई भी ट्रेड है या कोई भी आइटम है। एक छोटा सा एग्जांपल लेकर चलते हैं गोल्ड का। गोल्ड का एग्जांपल और ये आपके बुक में भी दिया हुआ है। यहाँ पर होता क्या है कि gold is a very precious element और यहाँ पर क्या होता है कि यूएसए में एक एरिया है, सपोज एरिजोना में, यहाँ पर मान लेते हैं खुदाई होती है, एक्सकेवेशन होता है और अल्टीमेटली यहाँ से गोल्ड आपकी निकल जाती है। गोल्ड निकलने के बाद क्या होता है कि चूंकि यहाँ पर ज़्यादा लोग नहीं है तो ज़्यादा कानाफूसी भी नहीं हो पाती है, जिसके कारण से गोल्ड की अहमियत आसपास के एरिया में डिफ्यूज नहीं हो पाई। क्लियर? लेकिन जैसे ही थोड़ी मोड़ी Diffusion होती है और किसी हाई डेंस इलाके में पहुंचती है, मान लेते हैं पेंसिल्वेनिया में पहुंची है और वो ये इलाका काफ़ी ज़्यादा हाई डेंस इलाका है, अब ज़्यादा हाई डेंस इलाका होगा तो सीधी सी बात है कानाफूसी ज़्यादा होगी, लोगों के दिमाग में ज़्यादा आएगा और इस तरीके से आपस में जो नॉलेज की एक्सचेंज है वो ज़्यादा हो जाएगी, या फिर कह लीजिए कि जो Diffusion है नॉलेज का वो ज़्यादा होगा। और इस तरीके से अब इस यूएसए यानी कि अमेरिका से अब ये कंसेप्ट पैसिफिक में पहुँच जाएगा, इसके अलावा यूरोप में पहुँच जाएगा और इस तरीके से जो गोल्ड की इंपॉर्टेंस है वो पूरे वर्ल्ड में पहुँच जाएगी। तो this is basically called as Diffusion. अब इस Diffusion का बेसिकली जो यूज़ किया जाता है वो अलग-अलग तरीके से यूज़ किया जाता है। यहाँ पर जो मेन हमारा मोटिव है यूज़ करना है वो आपको सोशल और इकोनॉमिक कंसेप्ट में यूज़ करना है। फटाफट शुरू करते हैं, इसके डिटेल्ड में देखना, आइडिया लग गया होगा बेसिकली कि हम लोग क्या बात करने वाले हैं। तो Diffusion के बारे में आप लोगों को समझ में आ गया है कि हम लोग Diffusion क्या चीज़ है। This is basically exchange of the material और you can say exchange of knowledge. एक दूसरी चीज़ होती है जिसे बोला जाता है इनोवेशन। देखिए इनोवेशन को आप लोग इन्वेंशन के साथ में बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए, दोनों के डिफरेंस है दोनों में। इनोवेशन इज समथिंग जहां पर आप किसी नई चीज़ को लेकर के आते हैं, उसके एडॉप्शन पे बात करते हैं कि how you are basically adopting the new invention. तो this is basically adoption of new invention, ठीक है। और न्यू इन्वेंशन का मतलब क्या होता है? इन्वेंशन का मतलब होता है कि कोई भी आपने टेक्नोलॉजी या फिर आपने कोई टेक्निक या फिर कोई भी आपने आइडियोलॉजी, कुछ भी, कोई भी आइडिया वगैरह जो होता है ये आपने इन्वेंट किया है, नया लेके आया है, आउट ऑफ द बॉक्स कोई चीज़ आपने खोजी है, उसी को बोलते हैं इन्वेंशन। सो Diffusion, इनोवेशन और इन्वेंशन में आपको आइडिया लग गया होगा। ये आप बोल सकते हैं कि इन्वेंशन हुआ इन्वेंशन के कारण से, जैसे मान लेते हैं कि this is suppose invention, invention हुआ, अब इन्वेंशन का Diffusion हुआ, Diffusion होने के बाद अलग-अलग एरियाज में जो भी लोग आते हैं इस Diffusion को उन्होंने एडॉप्ट किया और एडॉप्ट करने को ही बोला जाता है इनोवेशन। तो this is basically innovation. Question ये उठता है कि आखिर में इसको हम लोग स्टडी क्यों कर रहे हैं या हम लोग कहाँ कहाँ पर इस Diffusion के कंसेप्ट को यूज कर सकते हैं। तो देखिए जहां पर भी डेवलपमेंट के बारे में बात होगी आप इस Diffusion के कंसेप्ट को यूज करेंगे। इसके अलावा अगर मान लेते हैं कि ग्लोबलाइजेशन के बारे में कहीं पर आप क्वेश्चन यूज कर रहे हैं तो वहां पर भी आप Diffusion को यूज करेंगे। इसके अलावा ट्रेड, इंटरनेशनल ट्रेड जो है वहां पर भी आप Diffusion को यूज करेंगे। इसके अलावा सोशियो कल्चरल या फिर सोशियो इकोनॉमिक जहां पर भी एक्सचेंज होगा वहां पर भी आप इस Diffusion के कंसेप्ट को यूज करेंगे। क्लियर? जैसे मान लेते हैं कि रोस्टोव की थ्योरी है, रोस्टोव साहब ने अपने डेवलपमेंट के बारे में बताया था कि आखिर में रीजनल डेवलपमेंट या सिटी का डेवलपमेंट या एरिया डेवलपमेंट कैसे होना है। तो यहां पर आप इस Diffusion के कंसेप्ट को यूज कर सकते हैं कि डिफ्यूजन जैसे होगा वैसे ही आगे जाकर के डेवलपमेंट और स्टार्ट हो जाएगी। आप ये कह सकते हैं कि जिस तरीके से रोस्टोव की थ्योरी पहले दी गई थी वैसे ही डिफ्यूजन मॉडर्न कंसेप्ट, और इसी वजह से इसको बोला जाता है मॉडर्निज्म। अब जैसे हमारे geography में, हालाँकि this is not in your Syllabus, यहाँ पर हमारे पास अलग-अलग थ्योरीज आती हैं, जिसे बोला जाता है, एक बोला जाता है जिसको मॉडर्नाइजेशन थ्योरी, ठीक है। मॉडर्नाइजेशन थ्योरी का मतलब ये होता है कि जहाँ पर भी 1970s के दौरान में जितनी भी थ्योरीज आई थी उनको बोला जाता है मॉडर्नाइजेशन। जैसे वेबर का मॉडल था वो मॉडर्नाइजेशन के अंतर्गत आता है, क्लियर। रोस्टोव की थ्योरी है, मॉडर्नाइजेशन के ही अंतर्गत ये आता है। तो डिफ्यूजन वगैरह को क्या बोला जाएगा, इसको बोला जाता है post modernisation. This is called as post modernisation concept. यहाँ पर जो बातें होती हैं जैसे डिफ्यूजन का कंसेप्ट आ गया, या फिर सोशियो इकोनॉमिक का कंसेप्ट आ गया, ह्यूमन वेलफेयर का कंसेप्ट आ गया, या फिर हम लोगों ने इसी के थ्रू बात किया था टेक्नोलॉजिकल वेलफेयर, टेक्नोलॉजिकल वेलफेयर का जो कंसेप्ट हम लोगों ने इस इंडेक्स के बारे में बात किया था, this is again a post modernisation technique. समझ में आ गया दोनों के बारे में। हालाँकि देखिए this is not in your Syllabus, लेकिन स्टिल जानते रहिएगा क्योंकि यूपीएससी भी कई बार आउट ऑफ द Syllabus जाती है और उस आउट ऑफ द Syllabus को आप तभी लिख पाएँगे जब उसके बारे में आप जानकारी रखेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जो भी आउट ऑफ द Syllabus जाते हैं तो वहाँ पर सरफेशियल आपको जानना होता है। इनफैक्ट आज की डिस्कशन में हम लोग बहुत सारी चीज़ें, अ, अगर आप Syllabus वाइज मैच करेंगे तो it will be out of Syllabus, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपके लिए, अ, आंसर राइटिंग में हेल्प करेगा या फिर कह लीजिए कि Syllabus में ही रहेगा। क्लियर, ओके। नेक्स्ट जो होती है वो होती है टाइम एज अ एलिमेंट। अब ये क्या चीज़ है, देखिए कभी भी जैसे हम लोगों के पास फिजिक्स में भी देखा होगा आपने कि वन डिमेंशनल होती है चीज़ें, टू डिमेंशनल होती हैं, ठीक है। वन डिमेंशनल का मतलब हो गया कोई भी एक लाइन, एक लाइन जो है वो वन डिमेंशनल हो जाएगी, या फिर आप बोल दीजिए कि this is basically point, point जो है वो वन डिमेंशनल है। टू डिमेंशनल क्या होता है, टू डिमेंशनल जैसे मान लेते हैं कि कोई पॉइंट है तो टू डिमेंशन में वो लाइन में बदल जाएगा, कोई लाइन है अगर तो वो एक क्यूब या क्यूबॉइड या फिर रेक्टेंगल इसमें बदल जाएगा, ठीक है, तो ये टू डिमेंशन हो जाएगा। थ्री डिमेंशन क्या होती है कि जो भी आपने रेक्टेंगल बनाई थी यहाँ पर, इस रेक्टेंगल का बदल जाएगा क्यूब या फिर क्यूबॉइड में, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, all this thing is space, this is space. लेकिन फोर्थ डिमेंशन क्या होती है, अभी तक टोटल eleven, eleven I guess eighteen dimension तक खोजे जा चुके हैं in the physics. Not important for you but it's still आप जस्ट फॉर योर नॉलेज। अब यहाँ पर इनफैक्ट अगर मुंबई आप लोग कभी गए हों तो वहाँ पर इलेवन डी में मूवी चलती है, ठीक है, कई सारी चीज़ें होती हैं उसमें। जैसे आप थ्री डी मूवी तो देख ही रहे हैं, साथ ही साथ में क्या होता है कि आपको जो आपकी चेयर्स होती हैं उस चेयर में भी अलग-अलग तरीके की मूवमेंट दे दी जाती है, जिससे आपको अलग-अलग डिमेंशन फील कराया जाता है, just like reality, that is the thing. But they do not know कि what is the fourth dimension. Fourth dimension क्या होता है, अगर किसी ने इंटरस्टेलर मूवी देखी होगी तो आपको पता होगा फोर्थ डिमेंशन क्या होता है। इंटरस्टेलर मूवी है, देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी मूवी है, स्पेस को लेकर के है। The fourth dimension is actually called as time factor, ठीक है। तो टाइम फैक्टर होती है फोर्थ डिमेंशन, और वही यहाँ पर भी डिस्कस किया गया है टाइम फैक्टर को लेकर के। क्वेश्चन अभी टाइम फैक्टर क्या है, कैसे है, ये सब हम लोग डिस्कशन करेंगे अभी। Just for the sake of your knowledge ये मैंने यहाँ पर बता दिया कि this is the thing that you need to know, ठीक है। और बाकी हम लोग टाइम geography के बारे में अभी और डिटेल में और बातें करेंगे। आगे अगर बात किया जाए, वन सेकेंड, यहाँ पर थोड़ा सफाई कर दी जाए या तो diffusion of innovation theory is concerned with the manner in which new technology idea, product या टेक्निक या कुछ भी नया है, anything new that replaces the older one moves from creation to use. तो यही चीज़ जो हम लोगों ने यहाँ पर बातें की हैं कि किसी भी नए आइटम की बेसिकली जो स्प्रेडिंग होती है, जो ट्रांसफ़र, ट्रांसपोर्ट, जो भी चीज़ें आप कहना चाहें उसी को हम लोग बोलते हैं diffusion. According to this theory, technology innovation is communicated through particular channel over time among the members of a social system. Clear? अब हम लोग जरा अगर बातें करें कि आखिर में ये जो diffusion की जो थ्योरी है, how did this got developed, कैसे ये डेवलप हो रही है, तो इसकी जो शुरुआत होती है बेसिकली वो फ्रेंच सोशियोलॉजिस्ट एक साहब थे गैब्रियल टार्डे, इन्होंने शुरुआत की थी। फिर ये हालाँकि कंसेप्ट काफ़ी पुराना है, एटीन नाइन्टीज़ का है, लेकिन ये धीरे-धीरे और डेवलप होना शुरू हुआ और अब ये फ्रेंच सोशियोलॉजिस्ट जर्मन, जर्मनी में, ऑस्ट्रेलिया में और फिर आगे बढ़ते गया। यहाँ पर जो कंट्रीब्यूटर्स हैं वो फ्रेडरिक रैटजिल भी आप जान सकते हैं या फिर लियो फ्रॉबनियस को भी याद कर सकते हैं। They had basic epistemologist from described by H Earl Pemberton. अब इन्होंने कुछ इंस्टीट्यूशनल डिफ्यूजन्स के बारे में बात किया था, जैसे पोस्टल स्टैम्प। पोस्टल स्टैम्प क्या है, एक तरीके का डिफ्यूजन है। You are basically transferring the material, कोई भी पैकेज आ रहा है तो you are transferring that, that is also a kind of diffusion, ठीक है। तो ये बेसिकली एक, uh, कंपलसरी स्कूल ऑफ थॉट और इस तरीके से लेकर के आए थे, that is not the important thing. तो कुछ लोगों के नाम आप याद रखिएगा, अदरवाइज इंपॉर्टेंट यह है कि आप आगे जो साहब हैं इनका नाम याद रखना है, एवर्ट रॉजर। रॉजर साहब ने बेसिकली ये जो diffusion ऑफ इनोवेशन है इसको लेकर के अपना जो एक पेपर पब्लिश किया था और उस पेपर के पब्लिश करने के बाद ही जो चीज़ें हैं रिगार्डिंग डिफ्यूजन वो और ज़्यादा geography में प्रोमिनेंट हो गई। तो इन्होंने जो बुक अपनी या फिर पेपर जो भी बोलना चाहें, which popularise the idea, Rogers define diffusion as the process by which an innovation in communication, an Um, an innovation in commu-, is communicated through certain channel over time among the member of a social system. ठीक है, He also defined an innovation as an idea, practice and object that is perceived as new by a individual or another unit of adoption. So this is the thing that, uh, again एक, uh, definition उन्होंने दी है। तो more or less things वही है जो हम लोगों ने डिस्कस किया, बस वही है कि इन्होंने अपने खुद लैंग्वेज में एक दे दिया है। कम्युनिकेशन चैनल के बारे में इन्होंने कहा कि देखिए कम्युनिकेशन चैनल का मतलब ये होता है कि कैसे चीज़ें आगे फैल रही हैं, the mode that it is using. जैसे मान लीजिए, अ, नॉलेज है, तो नॉलेज के लिए क्या होती है, अगर मान लीजिए नॉलेज को आगे बढ़ाना है, then what it is, it is the mouth publicity. जैसे एक लोग दूसरे लोग को बताएँगे, दूसरे लोग तीसरे को बताएँगे, that is called as mouth publicity. इसके अलावा और भी कई सारे कम्युनिकेशन चैनल्स होते हैं, जैसे पोस्टर लगवा देना, एडवर्टाइजमेंट, डिजिटल एडवर्टाइजमेंट करवाना, या फिर, अ, पोस्टल बैलेट्स भेजना। तो मल्टीपल थिंग्स होती हैं, जो जो चीज़ें आप लोगों ने देखी होंगी, they all called as communication channel. In fact S M S, call करना, ईमेल भेजना, all this also called as communication channel. तो आप लोग को आइडिया लग गया बेसिकली कम्युनिकेशन चैनल क्या है। The means by which messages gets from one individual to another, all everything is called as communication channel. I guess this is the simplest definition that it could have. The innovation decision period is the length of time required to pass through the innovation decision process. Rate of adoption is the relative speed with which an innovation is adopted by members of a social system. और इस सोशल सिस्टम की भी इन्होंने डेफिनेशन दे दी थी कि एक सेट ऑफ इंटर रिलेटेड यूनिट्स होते हैं जिसे हम सोशल सिस्टम बोलते हैं, जो कि बेसिकली आपस में प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए मिल करके लोग रहते हैं और उनका कॉमन गोल होता है कि इस तरीके की जो भी प्रॉब्लम है उसको हमें सॉल्व करना है। Innovation decisions may be optional where the person or organization has a real opportunity to adopt or reject the idea. Collective, where a decision is reached by consensus among the member of a system, और authority based होती है, जहां पर कोई एक पर्सन होता है और वो चीज़ों को डिलीवर कर रहा होता है, बता रहा होता है कि this is the deadline and you have to complete this within this deadline. ठीक है, तो ये बेसिकली इनोवेशन के अलग-अलग तरीके हो जाते हैं जिसको कि हम लोग अगर आगे डिस्कस करेंगे। Roger initially categorized this diffusion in 5 category. अब ये 5 कैटेगरी कैसे होती है, देखिए टॉपिक बहुत ही सिंपल है, बस ये है कि आपको थोड़े से शब्दों के साथ में खेलना है। जैसे इन्होंने कहा है कि 5 स्टेज क्या है, awareness, interest, evaluation, trial, adoption. अब इनके बारे में अगर चीज़ों के देखेंगे तो this is very common thing. जैसे नॉलेज का मतलब क्या है कि आपको किसी चीज़ के बारे में जानकारी हो रही है and then you start adopting that thing. अब यहाँ पर दो चीज़ें हो सकती हैं। जैसे मान लेते हैं आपकी प्रिपरेशन से रिलेटेड ही बातें कर लेते हैं।
You must be having two kind of friendship. एक होंगी जो जिसको आप लोग मानते होंगे this is the ideal thing कि अगर ये कोई काम कर रहा है तो हमें भी अडॉप्ट कर लेना चाहिए बिना सोचे बिना समझे, because the person is doing and, uh, he is doing for something good, और वो, वो चीज़ मुझे भी अडॉप्ट कर लेनी चाहिए। एक दूसरा भी होगा कैटेगरी आपका जहाँ पर आप इवैल्यूएशन करते होंगे, भाई बंदे ने किया है, अच्छा क्यों किया है, ठीक देख लेते हैं, बाद में फिर उसको सोचेंगे कि करना है कि नहीं करना है। तो इस तरीके की दो एक कैटेगरी हो जाती है। एक तरफ आपने बिना सोचे बिना समझे केवल आइडियल मान करके उसको अडॉप्ट कर लिया, और दूसरे साइड में आपने देखा, सोचा, समझा, उसको इवैल्यूएट करा, उसको एग्जामिन किया, देन अडॉप्ट किया। दोनों ही चीज़ों में क्या है, नॉलेज। नॉलेज ही बेसिकली आपको गेन हो रही है और उस नॉलेज के थ्रू ही आप चीज़ों को अडॉप्ट कर रहे हैं। लेकिन इन दोनों कैटेगरी से आपकी परसुएशन या फिर जो इंटरेस्ट की चीज़ है वो इवैल्यूएट हो रही है कि एक साइड आपने इंफॉर्मेशन को एज इट इज़ अडॉप्ट कर लिया और दूसरे साइड में आपने इवैल्यूएशन किया उसको और खुद को परसुएड किया एग्जैक्टली कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तीसरी जो टेक्निक आती है या तीसरा जो स्टेज बोल दीजिए उसको बोलते हैं डिसीजन या फिर इवैल्यूएशन, जहां पर आप किसी भी इनोवेशन को या किसी भी कंसेप्ट को, आइडिया को अडॉप्ट कर रहे हैं तो उसमें आप पहले उसके cause and pros and cons लेंगे, देखेंगे क्या सही है क्या गलत है और कितना हमें अडॉप्ट करने की ज़रूरत है और किस तरीके से अडॉप्ट करने की ज़रूरत है, ये आप डिसीजन लेंगे बेस्ड ऑन द इवैल्यूएशन। इसके अलावा फिर लास्ट, मतलब सेकेंड लास्ट आपकी स्टेज आती है जिसको बोलते हैं इम्प्लीमेंटेशन या फिर ट्रायल। अब जैसे बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको पता होगा करना चाहिए, लाइक इन योर प्रिपरेशन ऐसा कहा जाएगा कि आपको योजना पढ़नी होनी चाहिए या फिर कुरुक्षेत्र पढ़ना चाहिए या फिर मंथली मैगजीन्स पढ़नी चाहिए, न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए और तमाम चीज़ें बोली जाती हैं। लेकिन उसमें क्या है कि आप इवैल्यूएट करते हैं अकॉर्डिंग टू your preparation कि हाँ ठीक है, this subject is weak, this subject is strong. Strong को उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज वो तो सैचुरेशन पे आ गया है, लेकिन जो वीक है उसको पढ़ने की ज़रूरत है। Then accordingly you evaluate the thing and adopt only those things which are actually required for you. ठीक है, तो ये आपके पर्सनालिटी के बेस्ड होती है। इसको आपने इम्प्लीमेंटेशन स्टेज कहा कि जहां पर आप उसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे जो कि बेसिकली आपके लिए रेलेवेंट होगी। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल अगर लेते हैं, सपोज यू आर, मान लेते हैं कि आप किसी फॉर्म पे गए हैं और वो फॉर्म मान लेते हैं कि आप महाराष्ट्र में हैं। महाराष्ट्र के बारे में आपको पता है कि वहाँ पर ब्लैक सॉइल है और इरिगेशन के लिए थोड़ी सी कठिनाई है, बारिश उतनी ज़्यादा होती नहीं है। तो अब वहाँ पर अगर आप बिना इरिगेशन टेक्निक के अगर वहाँ पर आप ये कहें कि नहीं मुझे यहाँ पर शुगर केन उगाना है, या फिर आप कह लीजिए कि वहाँ पर मुझे जो है आ, कुछ ऐसी क्रॉप चाय उगाना है मान लीजिए, या फिर कॉफ़ी उगाना है, तो this is not actually possible. तो this is not feasible and that is why you will obviously not take the decision for the implementation of that kind of crop. बस यही चीज़ यहाँ पर भी कही जा रही है कि कुछ चीज़ें होती हैं जो डिसीजन मतलब कि जिसको आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं because that is actually not required for that condition. जो लास्ट आती है वो होती है कंफर्मेशन या फिर एडॉप्शन, कि आपने चीज़ों को देख लिया, ठीक है, everything is going in correct direction, सही चल रही है, पॉजिटिव है, चलो भाई अडॉप्ट कर लेते हैं। तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं। अब देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो बहुत ही एकदम स्पीड में फैलती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल डिजिटल इंडिया। अब जैसे क्या था कि 2000 के दौरान में मोबाइल टेक्नोलॉजी इंडिया में आ चुकी थी, 2000 2001 के नियर अबाउट में मोबाइल टेक्नोलॉजी इंडिया में आ चुकी थी, but it was only in few hands, कुछ ही लोगों के पास में था, सीधी सी बात थी, उतनी ज़्यादा पर कैपिटा इनकम नहीं थी, महंगाई ज़्यादा थी और लोगों के पास अल्टरनेट ऑप्शन था कि हाँ पीसीओ में जा करके वो कॉल कर सकते थे। लेकिन 2006 2007 के आसपास में ये मोबाइल जो है एक रिवोल्यूशन के तौर पे आ गया, क्योंकि पर कैपिटा इनकम भी बढ़ गई थी सिक्स्थ पे कमीशन के कारण से, और दूसरा मोबाइल की जो टेक्नोलॉजी थी वो भी कुछ ऐसी बन गई कि आप अब वो ज़रूरत बनना शुरू हो गई थी, क्योंकि सीधी सी बात है लोग अब दूसरे शहरों में जाना शुरू कर दिए थे और जो पेरेंट्स थे वो बच्चों को फिर मोबाइल फ़ोन देना शुरू कर दिए कि हाँ ठीक है हालचाल मिलता रहेगा और इस तरीके से। और ये धीरे धीरे टेक्नोलॉजी और ज़्यादा स्ट्रांग हो गई जब इसमें इंटरनेट फैसिलिटी इनबिल्ट कर दिया गया। इंटरनेट फैसिलिटी इनबिल्ट करने के बाद फिर यहाँ पर चीज़ें आ गई गूगल प्लेटफॉर्म, गूगल प्लेटफॉर्म के बाद मल्टीपल ऐप्स आ गए और उस मल्टीपल ऐप्स के थ्रू आज अपनी ज़िंदगी ही पूरी की पूरी आप इस पर डिपेंडेंट कर रखे हैं। हेल्थ मेजर्स आ चुके हैं, गेम्स आ चुकी हैं, पढ़ाई की चीज़ें हैं, मतलब एवरीथिंग दैट यू नो वो यहाँ पर आ चुकी है। तो अब क्या है, ये सब चीज़ें कैसे फैली, ऑल दिस गॉट इम्प्लीमेंटेड क्योंकि इसी तरीके के डिफ्यूज़न को इन्होंने पांचों स्टेज को फॉलो किया है कि शुरू में नॉलेज हुई, फिर परसुएशन हुआ, फिर डिसीजन लिया गया, फिर इम्प्लीमेंटेशन हुआ, एंड देन अल्टीमेटली कंफर्मेशन या फिर एडॉप्शन। किसी भी की अगर किसी बंदे की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी इतनी है, इकोनॉमिक कैपेबिलिटी इतनी है कि किसी अच्छे चीज़ को अडॉप्ट कर पाए, तो ऑब्वियसली वो अडॉप्ट कर लेगा। और इस तरीके से ये जो मोबाइल टेक्नोलॉजी है वो डिफ्यूज़ हो गई और आज हर घर में बेसिकली एक दो मोबाइल तो मिनिमम है ही है। आगे बात करें तो हम लोग बात करते हैं जरा कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इनोवेशन की। इनोवेशन के बारे में हम लोगों ने देख लिया है कि कैसे किसी भी मेथड को यूज़ किया जाता है, कोई भी इनोवेशन है, कोई भी इन्वेंशन है, सॉरी कोई इन्वेंशन है या फिर आइडिया है या फिर टेक्निक है, उसको कैसे यूज़ किया जाए, कैसे उसे किस मेथड से यूज़ किया जाए, that is called as innovation. अब इस इनोवेशन के कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कई सारी विशेषताएं हैं। Innovation is not to be confused with invention, जैसा कि ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया कि जो इन्वेंशन होती है वो क्रिएटिविटी होती है, नए आइडियाज़ होते हैं, नए प्रोडक्ट्स होते हैं, जबकि innovation is the acceptance and use of invention in the area. ठीक है, यहीं पर अगर आगे देख लें तो innovation have several characteristics that influence an individual to accept और reject an innovation. How far improved an innovation is over its previous generation is known as the relative advantage. अब आपको कोई चीज़ अच्छी लगेगी तो obviously you will adopt this, और जब अडॉप्ट कर लेंगे तो उसके बारे में अब नेक्स्ट जनरेशन को पता लगेगा, next generation will directly use that. ठीक है, तो यही चीज़ है क्या, इनोवेशन। तो mobile is also a kind of innovation जो कि सीधे अडॉप्ट कर ली गई है। इसके अलावा टीवी आप लोगों ने देखा होगा, टीवी पहले आती थी, एक पहले नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में शटर वाली टीवी आती थी। उसमें क्या होता था, आप शटर बंद करते थे और वो इतनी बड़ी टीवी होती थी कि जस्ट लाइक अ बक्सा, मतलब एक बॉक्स होती थी, वो बॉक्स वो आपने पटक दिया, अब उसके बाद से nobody is going to displace that. फिर टीवी में क्या हुआ, थोड़ा सा और कॉम्पैक्टनेस आई, कॉम्पैक्टनेस आने के बाद में फिर, अ, स्क्रीन, स्क्रीन तो है ही, साथ ही साथ में पीछे भी थोड़ा सा बल्ज निकला होता था। फिर टीवी में और इन्वेंशन हुई, और इन्वेंशन चीज़ें हुई, और अब टीवी जो है टीएफटी स्क्रीन हो गई, और आज की डेट में आप देख रहे हैं एलसीडी स्क्रीन और तमाम चीज़ें, आज स्मार्ट टीवी आ गई है। So now, now it is TV भी अगर आप देखेंगे तो सिनेमा हॉल की तरह बड़ा बड़ा 49 इंच की स्क्रीन, 63 इंच की स्क्रीन आ रखी है। So this is all about the adoption of this innovation, और यही चीज़ यहाँ पर भी बोली जा रही है कि किस तरीके से हम लोग चीज़ों को ले रहे हैं। तो how far innovation is consistent with existing values, past experiences and need is called as the compatibility, कि कितनी कंपैटिबल है चीज़ें, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग इनोवेशन को एक्सेप्ट करते हैं, उसको हम लोग अडॉप्ट करते हैं। ठीक है, आगे अगर बात करें तो the degree to which an innovation can be experimented with in course of adoption is called as trialability. Finally innovation is characterized by observation और the extent to which an innovation as its result are visible. तो किसी भी चीज़ को आगे तभी बढ़ाया जा सकता है जब उसकी, अ, अच्छाई हमें सामने देखने को मिले। ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं कि सपोज डिफेंस की टेक्नोलॉजी में we have number of area जहां पर हमें, अ, डेवलपमेंट करनी होती है। इसी डेवलपमेंट में we have different different kind of weapons, जैसे केमिकल वेपन होते हैं, बायोलॉजिकल वेपन होते हैं, न्यूक्लियर वेपन होते हैं। तो न्यूक्लियर वेपन को तो रखा गया है, केमिकल और बायोलॉजिकल ये दो वेपन्स ऐसे हैं जिनको कि 1997-8 के दौरान में इसको प्रोहिबिट कर दिया गया कि हमें इस तरीके के वेपन्स को यूज़ नहीं करना चाहिए। And for that there is a treaty, C W C, B W C, अलग-अलग ट्रीटीज़ बना दी गई। क्यों बना दी गई? क्योंकि उन्हें पता है, देखिए केमिकल अगर कोई भी केमिकल अगर हम लोग मिक्स करते हैं, कोई भी केमिकल वेपन बनाते हैं, तो ये एक ह्यूमैनिटी के लिए लॉस है।
क्योंकि अगर वॉर होती है तो वॉर का मतलब ये नहीं होता है कि लोकल को मारो, वॉर का मतलब ये होता है ओनली द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के केवल और केवल जो होती है, जो अथॉरिटी होती है, केवल उसको नुकसान पहुंचाना होता है, ना कि सिविलियन को। इनफैक्ट सिविलियन को बचाना होता है, दैट इज द कन्वेंशन। तो वो कन्वेंशन को फॉलो किया जाता है और इस वजह से क्योंकि वो कंपैटिबल नहीं है, B W C biological weapon is not is not compatible and that is why we have biological weapon convention. Similarly chemical weapon convention, not to use that kind of weapons which are actually against the humanity. तो इस वजह से उस चीज़ को हटा दिया गया because they were not compatible. Clear? Okay, आगे अगर हमारे पास आ जाए तो हमारे पास आती है डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ एडॉप्टर। जैसे हमें मान लीजिए कोई चीज़ अडॉप्ट करनी है तो इट ऑल डिपेंड्स कि how good I am in adopting the thing. जैसे कई बार क्या होता है कि आपको सपोज अगर मान लेते हैं कि आप नाइट आउल हैं, ठीक है, रात में पढ़ते हैं मान लीजिए, और आपको कोई ये सजेशन दे कि नहीं आपको जो है वो अर्ली बर्ड बनना चाहिए, then it will be like disaster for you. क्यों? क्योंकि this is actually a disaster. रात में अगर आप जगते हैं और दिन में सोते हैं तो it will be disaster because you will have to change your body clock. कई बार क्या होता है, इनफैक्ट सपोज आप इंडिया में हैं and you have to go immediately to European country. So European country में क्या होता है, सपोज कि आप uh, यहाँ पर मान लेते हैं कि शाम हो रही है, देन वहाँ पर क्या होती है, मॉर्निंग हो रही होती है। And in fact there is a very interesting thing in the European countries कि वहाँ पर जो मॉर्निंग होती है वो near about four A M to five A M morning हो जाती है, और फिर जो नाइट होती है वो टेन पी एम के अराउंड अराउंड में सूर्य रहता है, उसके बाद से फिर चला जाता है। सो, काफ़ी डे टाइम उन पे पास काफ़ी ज़्यादा होता है, प्रोडक्टिव काफ़ी ज़्यादा होते हैं। Okay, we are not going into that. So यहाँ पर क्या चीज़ होती है कि compatibility, suppose you are in India and now you are you have moved to European country. अब ऐसा तो है नहीं कि कंट्री में पहुंच गए तो दिन ढलते ही वहां पर नींद आ जाएगी, because you have set your body clock, अपने हिसाब से आपने एक बॉडी क्लॉक बना के रखी है, तो वो कंपैटिबल नहीं होता है। So this is a very tough task and based on that, based on the adoption, there are certain category of adopters. किस तरीके से कि किसी भी इनोवेशन को आप कितना तेजी से एक्सेप्ट कर रहे हैं, इसी को बोलते हैं हम लोग एडॉप्टर। अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है, जैसे एक होता है जिसे इनोवेटर बोलते हैं। इनोवेटर वो होते हैं जो फ्रंट एंड में खड़े होते हैं कि भाई कोई भी चेंज ले आओ, मैं तुरंत के तुरंत उसको अडॉप्ट कर लूँगा। तो इसे बोलते हैं first to adopt an innovation. They are actually venturesome, कि जो लोग स्टार्ट ही कर रहे हैं, बना ही रहे हैं, and the young, and they belong to higher social classes with the financial lucidity and have come close contact with the scientific resource and interact with follow innovators. तो ये लोग वो होते हैं जो शुरुआती दिनों में ही एक्सेप्ट कर रहे होते हैं। They have greater empathy, less dogmatism and greater ability to deal with the abstractions and greater rationality, greater intelligence and greater ability to cope with certainty, uncertainty and risk. तो जितनी भी चीज़ें होती हैं बेसिकली वो पॉजिटिव साइड को देखते हैं, they are not looking at the negative side because they are obviously innovators and they want to adopt the thing in first glance. ठीक है, जो ये इनोवेटर होते हैं, these individuals are actually deliberate and willing to adopt innovations after peer have tried them. अब इसमें क्या होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो, अब जैसे आपको मैंने अभी एक एग्जांपल दिया था कि आपके पास दो कैटेगरी ऑफ फ्रेंडशिप होगी, एक जो होगी आइडियल होगी, दूसरे साइड जो होगी जो इवेल्युएटेड होगी। आइडियल को डायरेक्टली आपने देखा, तुरंत आपने अडॉप्ट कर लिया, ये हो गया इनोवेटर एक तरीके से। दूसरा, जहाँ पर आपने चीज़ों को देखा और फिर एनालाइज किया, आपके काम की है कि नहीं है, इसका आउटकम क्या निकल रहा है, उसके बाद से आप अडॉप्ट करते हैं। इसको बोलते हैं डेलिबरेट, कि आपने डेलिबरेटली अडॉप्ट किया है, उस चीज़ को देखने के बाद, इवेल्युएट करने के बाद, जानने के बाद, तब जाके अडॉप्ट किया है। इसमें यही चीज़ें होती हैं कि आप पहले सोशल स्टेटस को देखते हैं, इकोनॉमिक स्टेटस को देखते हैं और फिर उसके इवेल्युएशन करते हैं और फिर चीज़ों को जा कर के आप अडॉप्ट करते हैं। ठीक है। The views on adopters category have drawn criticism. It is appointed, it is pointed out adoption is determined mainly by an individual's economic assessment of the innovation. तो आप अल्टीमेटली क्या देखते हैं? देखते हैं कि आखिर में कोई भी चीज़ हमारे लिए कितनी यूजफुल है, कितना हम उसके काम कर सकते हैं, कितना हम चीज़ों को आ, हम अपने इकोनॉमिक साइड को बूस्ट करने के लिए कर सकते हैं। If the innovation is likely to increase profit, और अगर मान लीजिए कि आपको किसी तरीके से बढ़ावा दे रहा है, ऑब्वियसली आप उसे फटाफट अडॉप्ट कर लेंगे। नाउ नेक्स्ट थिंग कम्स कि what is the type of, what are the types of diffusion and what process does it follow, क्या चीज़ें होती हैं। तो देखिए डिफ्यूज़न के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं। लाइक like, एक होती है जिसे हम लोग बोलते हैं एक्सपेंशन डिफ्यूज़न। एक्सपेंशन डिफ्यूज़न का मतलब होता है एक पॉइंट पे इनोवेशन हुआ, इस इनोवेशन को फिर आगे स्प्रेड कर दिया गया और इस तरीके से नेबरहुड में पहुंच गया, इसे बोलते हैं एक्सपेंशन। कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा और ये कुछ इस तरीके से होता है, डाइवर्जिंग नेचर का, इस तरीके से चारों ओर ये फैल जाएगा, इसको बोलते हैं एक्सपेंशन करना। दूसरी होती है जिसे बोलते हैं कंटेजियस। जो ये कंटेजियस होती है वो यूनिफॉर्मली बढ़ती है। मतलब क्या चीज़ है यूनिफॉर्मली बढ़ने का? यूनिफॉर्मली बढ़ने का मतलब मान लेते हैं कि this is the force, we have different hierarchy, ठीक है, हालांकि हायरार्की भी होती है इसी तरीके से। मान लेते हैं कि कोई भी इनोवेशन आया एंड सेंट्रल गवर्नमेंट ने मान लेते हैं कि उस चीज़ को अडॉप्ट किया, तो सेंट्रल गवर्नमेंट जब अडॉप्ट करेगी तो फिर वो यूनिफॉर्मली अपने सारे डिपार्टमेंट को अडॉप्ट करवाएगी।
फिर उसके बाद से ये स्टेट गवर्नमेंट को पहुंचेगा। अब सारे स्टेट गवर्नमेंट को ये अडॉप्ट करवाया जाएगा, फिर लोकल में पहुंचेगा, अडॉप्ट करवाया जाएगा। दिस इज कॉल्ड एज, एक पॉइंट पे पहुंच गया, now it is spreading in that department या फिर इन दैट कैटेगरी। इसको बोलते हैं कंटेजियस, जहां पर Diffusion जो होती है they attract nearly uniformly in the all individual and areas. जैसे मान लेते हैं कि वैक्सीनेशन कराना है, कंटेजियस होगा Diffusion, क्योंकि भाई सबको यूनिफॉर्मली आपको जो होता है वैक्सीनेट कराना है। कोविड की मान लेते हैं कल को वैक्सीन आ जाती है तो सबको करवाना होगा, क्योंकि अगर एक भी कैरियर होगा तो obviously there will be disaster. Next आती है जिसे हायरार्कल या कैस्केड बोलते हैं। This is something like this, जहां पर ऊपर से नीचे में ट्रांसफर हो रही है। तो it process that transmit a phenomena through a system of ordered center location और decision points either upward or downward in a hierarchy. This is as simple as that. Clear? Next होती है जिसे रिलोकेशन बोलते हैं। रिलोकेशन में क्या होता है कि पीपल खुद रिस्पॉन्सिबल होते हैं, मतलब ये खुद मूवमेंट करते हैं और आइडियाज़ को बढ़ाते हैं, दूसरे को बताते हैं, इस तरीके से चीज़ें करते हैं। Like awareness campaign, it is a kind of relocation diffusion. या फिर एक दूसरा तरीका डिजिटल टेक्निक, जो भी डिजिटल इंडिया या जो भी चीज़ें चल रही है, क्या है, एक तरीके की रिलोकेशन है। यूरोप में हुआ and then they are adopting it directly. जैसे data privacy and data piracy, ये जो कंसेप्ट है वो यूरोप कंट्री, यूरोपियन कंट्री में स्टार्ट हुआ और फिर ये अलग-अलग कंट्री में डायरेक्टली चला गया, मतलब it is a kind of relocation, ठीक है, रिलोकेट कर दिया गया, that is the thing. Clear? तो Diffusion के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं तो diffusion is a function of communication. सीधी सी बात है, without communication diffusion is really tough to spread, ठीक है। एंड Diffusion प्रोसेस में भी एक्सपेंशनिस्ट या रिलोकेशनल इन कैरेक्टर होती है, ठीक है। Diffusion may involve expansion, that is, uh, when innovation is spread through a population from one region to another. Expansion may be contact based, जैसे contagious हो गया, और it may proceed by leaps through, uh, through locations linked by information flows, that is the cascading type, or relocation indicate the transportation of innovation from one place to another, जैसा कि हम लोगों ने अभी डिस्कस ही किया हुआ है। जितने भी इनोवेशन होते हैं they cannot diffuse to all the place और fit in any specific geographical milieu. क्यों? क्योंकि देखिए it all depends on the compatibility. अब जैसे मान लीजिए आप रवांडा चले गए या फिर आप ऐसे कंट्री चले गए जहां पर सर्वाइवल ही टफ टास्क है। अब वहां पर आप जा करके ये कहेंगे कि मुझे जो होता है वो डेटा पायरेसी के खिलाफ जो होता है वो मूवमेंट करना है, तो nobody is going to give you backing. सीधी सी बात है, वहां पर आदमी खाने पीने के लिए अभी केवल और केवल स्ट्रगल कर रहे हैं and you are talking something like out of the box चीज़ें। तो इस तरीके को um, कभी भी जो होता है वो बैकिंग नहीं दी जाएगी। तो all the innovations can not diffuse at all the places, और यहाँ पर डिपेंड करता है वही टाइम फैक्टर।
Acceptance of an innovation depend on geographic environment और heavily woollen garments would not be geographically feasible in the tropical climate. जैसे कि आप देख सकते हैं कि भाई गर्मी के दिनों में ठंडे कपड़े पहनेंगे, इट इज़ ऑब्वियसली मूर्खता हो गई ना। So such a fashion would not be adopted here. Adoption of uh, an innovation also depend on the economic feasibility कि अब जैसे आपसे बोल दिया जाए कि नहीं ठंड का मौसम है, आई वांट पश्मीना। अब pashmina comes in worth of 1 lakh, एक लाख में कोई चीज़ आ रही हो तो ऑब्वियसली पश्मीना आप suppose you have pashmina but आप उसको लेकर के घूमेंगे तो नहीं, ठीक है। तो that is the economic feasibility कि कितनी इकोनॉमिक फिजिबिलिटी हो रही है, ठीक है। The cost and maintenance involve, फिर टेक्नोलॉजिकली सिंपल इनोवेशंस जो होते हैं वो ज़्यादा क्विक होते हैं अडॉप्ट करने में ऑब्वियसली। अब जैसे we have different different techniques again in the technology, हमारे पास कई सारी चीज़ें हैं। अब जैसे कुछ सारी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि ईजी हैं, सिंपल है और उसको अडॉप्ट करना आसान है। जैसे मोबाइल फ़ोन ही देख लीजिए कि जितने भी मोबाइल फ़ोन्स बेसिकली जो इस समय ज़्यादा ख़रीद में है वो नियरली टेन थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड के मोबाइल ज़्यादा ख़रीद में होते हैं। लेकिन वही अगर सेवेंटी थाउजेंड एटी थाउजेंड के मोबाइल हैं, they are hard to purchase, obviously there is economic feasibility, ठीक है। तो that is the thing that you need to know. It is also necessary that an innovation is socio-culturally compatible to readily diffuse. अब जैसे आपके जो बुक है, जो मटेरियल है, उसमें दिया गया है, एक मिनी स्कर्ट का एग्जाम्पल लिया गया है। जैसे मान लेते हैं कि मिनी स्कर्ट है, it was actually not accepted in the society in the dark age, लेकिन धीरे धीरे आगे चीज़ें हुई, फिर उसके बाद से मिनी स्कर्ट जो होता है एक एरिया में पहले एक्सेप्ट किया गया, फिर अल्टीमेटली डिफ्यूज़ हुआ, बाकी सारे एरियाज़ में आ गया, एंड अल्टीमेटली फिर ये लगभग सारे कंट्री में ही चला गया। Even in India also you can see mini skirts. But अगर वही आप विलेज में चले आएंगे, गांव वगैरह में चले आएंगे, तो it will be hard to find such kind of culture because they are not compatible with the village culture because there is backwardness, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें लिखी गई हैं। Obviously you can not use this example in the geography, but you can use the example like mechanization. Mechanization जो होती है वो बड़े-बड़े फॉर्म पे, लाइक यूएस के फॉर्म हो गए, रशिया के फॉर्म हो गए, वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं मैकेनाइज्ड फॉर्मेट या ट्रक फार्मिंग जिसको बोलते हैं। But you can not use in India obviously because there are very short land, छोटी-छोटी होती हैं, स्मॉल लैंड कैप्चर होती है। तो यहाँ पर एलिनेशन ऑफ लैंड इतना ज़्यादा है कि आप ट्रक फार्मिंग कर ही नहीं सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपने ट्रक को उठाया, पता चले कि आपका एक किनारा एक बंदे के खेत में है, दूसरा किनारा दूसरे बंदे के खेत में चला गया। तो इस वजह से क्या होती है, truck farming is a hard to be compatible in the Indian society. तो बस यही चीज़ यहाँ पर भी बात कही जा रही है। The innovation need to be easily communicated through contact, mass media, advertisement if diffusion is to be wide. सीधी सी बात है, जितना ज़्यादा स्प्रेड करेगा, और जितना ज़्यादा स्प्रेड करेगा मतलब जितना अच्छा कम्युनिकेशन रहेगा।
तो mass media channels are relatively more important at the knowledge stage, whereas interpersonal channels are relatively more important at the persuasion stage. Above all, the innovation has to be reliable if it has to be accepted or, uh, on a large scale. आगे बात करें तो throughout the diffusion process there is evidence that all individual exert an equal amount of influence over all individual. हर एक बंदा जो होता है दूसरे बंदे पे इक्वली इम्पोज करता है, मतलब उतना ही ज़्यादा जो है वो इन्फ्लुएंस, अ, यूज करता है। In this sense, there are opinion leaders, leaders who are influential in spreading either positive or negative information about an innovation. The important roles in the innovation process does include क्या-क्या चीज़ें, जैसे किसी की ओपिनियन। अब जैसे हमारे मान लेते हैं प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या फिर इसरो के चीफ, कोई भी अगर कुछ भी बोलेगा obviously you are going to believe on them. क्यों? This is something like government security, कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी कभी भी डी वैल्यू नहीं होगी। गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो होती है वो हमेशा वैल्यू बनी रहेगी, क्योंकि सीधी सी बात है अगर गवर्नमेंट की वैल्यू गिर रही है तो obviously there will be instability and ultimately economy of the country is going to come down. तो इस वजह से वही वाली चीज़ यहाँ पर भी है कि important role of innovation process include क्या, इनोवेशन जो भी ओपिनियन है लीडर्स का, ठीक है। इसके अलावा जो चेंज एजेंट्स हैं, uh, who positively influence innovation decisions, जैसे कि हमारे इसरो चीफ ही हो गए, ठीक है, या फिर डीआरडीओ के चीफ हो गए। So and the change aids, the who complete, uh, the who complement the change agent. अब जैसे बैंक्स वगैरह हैं या आरबीआई वगैरह है, तो RBI is something like a change agent, और वहीं बैंक जो है वो चेंज एड्स हैं। क्लियर? तो आइडिया लग गया होगा बेसिकली एग्जांपल के through what we are, uh, discussing here. The function of the change agents are, कौन कौन से चेंज एजेंट हैं जो, अब जैसे चेंज एजेंट का मतलब हो गया बैंक। अब बैंक के बारे में आप थोड़ा कहानी सुनते रहिएगा कि it is to develop a need for change on part of the client. सीधी सी बात है, लोन देता है, इकॉनमी को भी बूस्ट करता है, साथ ही साथ में सोशियो, अ, कल्चरल जो या कह लीजिए कि सोशल इकोनॉमिक जो स्टेटस ऑफ द सोसाइटी है उसको भी बैलेंस करता है। To establish an information exchange relationship, again the PR thing, public relation, to diagnose the client problem, to create intent to change in the client, to translate the intent into action, to stabilize adoption and prevent discontinuance, and to shift the client from reliance on the change agent to self-reliance. सब के सब वही सब चीज़ें हैं। आप बैंक का एग्जांपल लेंगे एंड, uh, सारा का सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। एक तरफ लोन दे रहा है, एक तरफ आपको फाइनेंस भी कर रहा है, एक तरफ आपकी जो बेसिक नीड्स हैं जैसे रोटी कपड़ा मकान उसको भी पूरा कर रहा है, आपसे पैसा लेकर के उस पर आपको इंटरेस्ट दे रहा है ताकि आपकी सोशल कंडीशन अच्छी होती जाए। इसके अलावा अगर इंश्योरेंस देना है तो इंश्योरेंस भी आपको दे रहा है, मतलब हर एक चीज़ कर रहा है। अगर आपको कोई चीज़ बाई करना है, बुलियन बाई करना है, गोल्ड बाई करना है, फॉरेन एक्सचेंज की मनी आपको बाई करना है, then again bank is there. तो हर एक तरीके से आपको एक, अम, यू कैन से कि प्रोवाइड कर रहा है फंक्शन, जहाँ पर आप चीज़ों को लेकर के अपनी सोशल इकोनॉमिक कंडीशन को बढ़ा सकते हैं। आगे बात करते हैं डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन के बा-, बारे में कि आखिर में कैसे डिसेमिनेट होती है, कैसे आगे बढ़ती है। तो इसके लिए होती है ज्योग्राफिकल फीजिबिलिटी। अब जैसे मान लेते हैं कि you are in North India suppose, ठीक है, मान लेते हैं कि I expect everyone to be, uh, in the area of UP, Bihar, Madhya Pradesh और राजस्थान, हरियाणा भी ले लेते हैं। मान लेते हैं इस एरिया के अगर आप हैं तो इस एरिया में ऑब्वियसली नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी न्यूज़ है वो नहीं आती है। क्यों नहीं आती है? बिकॉज प्लेन एरिया के लिए नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी न्यूज़ है दे आर लाइक, uh, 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 किसी भी वर्थलेस है एक तरीके से। लेकिन प्लेन की अगर कोई भी, मतलब कि अगर मान लेते हैं कि कानपुर में कोई घटना हो रही है तो वो पूरे के पूरे एरिया को जानते रहेंगे। क्यों? क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर कहीं पर भी कोई भी अपराधी भागता है तो फिर उसको पकड़ने के लिए जा सकते हैं। तो दिस इज ज्योग्राफिकल फीजिबिलिटी, ठीक है। तो ज्योग्राफिकली फीजिबल होना चाहिए किसी भी इनोवेशन को अडॉप्ट करने के लिए या फिर डिफ्यूजन के लिए। सो दिस इज इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज़ होती है इकोनॉमिक फिजिबिलिटी। अब मान लेते हैं कि अगर आप जो है नॉर्मली, अ, मान लेते हैं प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपसे बोला जाए सुपर कंप्यूटर के बारे में, देखो सुपर कंप्यूटर जो होता है वो दो लाख का है, तीन लाख का है, पाँच लाख का है, ठीक है। या फिर आपसे प्राइवेट जेट्स के बारे में बात किया जाए या फिर हेलीपैड के बारे में बात किया जाए तो क्या करेंगे आप? इंटरेस्ट लेंगे क्या? ऑब्वियसली नहीं। क्यों? Because that is not of, uh, your use, आपके काम का नहीं है, प्लस इकोनॉमिक फिजिबिलिटी भी नहीं है। तो दिस इज द थिंग कि आप उन्हीं चीज़ों को डिफ्यूज़ करेंगे, उन्हीं चीज़ों को आगे ट्रांसमिट करेंगे which are actually having you importance in your life. अब आप ये जरूर बताएंगे कि भाई कहाँ की चाय बढ़िया है, क्यों? क्योंकि चाय इज योर फिजिबिलिटी, तो दैट इज द थिंग, और वो स्प्रेड करेंगे आप। टेक्नोलॉजिकल सिंप्लिसिटी होनी चाहिए। आप कोई चीज़ मान लेते हैं कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, तो वो उतनी यूज़ में नहीं आएगी। जैसे आपको अगेन एक एग्जांपल देता हूँ, विंडोज़ फ़ोन था और साथ ही साथ में आपकी एंड्रॉयड फ़ोन थी। विंडोज़ फ़ोन सक्सेस नहीं हुआ बट एंड्रॉयड हो गया। क्यों? Because Android was very simplistic और वही विंडोज़ कॉम्प्लेक्स था। So this was the reason why Windows phone got, uh, failed whereas this, uh, this thing emerged, ठीक है। इनफैक्ट टेक्नोलॉजी के लिए कहा जाता है जितना सिंपल और जितना फ्लेक्सिबल होगा उतना ही ज़्यादा वो सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे आज की डेट में आप कंप्यूटर्स वगैरह देखेंगे तो we have number of, uh, type of computers. जैसे कोई गेमिंग होती है, कोई पेंटियम फोर है, कोई, uh, I थ्री है, कोई आई फाइव है, कोई आई सेवन है। So we have number of, uh, uh, type of computers. अब उसमें क्या होता है, जो ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, जैसे I seven is very flexible and that is also in the economic feasible range. So people are actually, uh, interested more in buying, uh, I seven और आई फाइव।
तो ये फ्लेक्सिबल भी होती है and this is simple again, just like simple जैसे कि विंडोज़ का एग्जांपल ले लेते हैं तो Windows 7 was a very successful Windows I would say, और उसके बाद से विंडोज़ 10, लेकिन अभी भी जो भी कोडर होते हैं, जो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर, उनको पता होगा they are using Windows 7 again. Why? Because that is very good for coding. Coding के लिए काफ़ी अच्छा था। In fact you can run a virtual, uh, system over there. लेकिन वही विंडोज़ 10 में वो सारी चीज़ें नहीं होती हैं। Windows 7 is very good for safety perspective, secure काफ़ी ज़्यादा है, बट विंडोज़ 7 नहीं था वो। सो, दोनों में कुछ ना कुछ खास बात है, दोनों में कुछ ना कुछ बुराइयां हैं, तो प्रोज एंड कॉन्स दोनों में है। लेकिन जो विंडोज़ 7 के बाद Windows Vista and then Windows 8, Windows 8.1, ये सारे वेस्टेज थे, बिकॉज यहाँ पर जो चीज़ें की गई थी that was very, uh, I would say poor technology use की गई थी, और इस वजह से वो उतना ज़्यादा सक्सेस नहीं हुआ because the technology was not simple. ठीक है, चलिए खैर, so we are taking lot of technical examples today. चलिए खैर, सोशियो कल्चरल कंपैटिबिलिटी, ये तो खैर आप लोग समझ ही गए हैं। The example of mini skirt, जहाँ पर, uh, विलेज में obviously you are not going to wear that mini skirt, but in the city you will not wear a, um, village kind of, um, you can say clothings. So दोनों में कंपैटिबिलिटी की बात होती है कि आप, uh, किस तरीके की कंपैटिबल, किस तरीके के इन्वायरमेंट में जा रहे हैं, accordingly you will, uh, adopt those kind of, uh, things. ठीक है, नेक्स्ट आती है एक्सपेरिमेंट एबिलिटी। अब जैसे देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो एक्सपेरिमेंट करना ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो एक्सपेरिमेंट करना भी डेंजरस हो सकता है। जैसे न्यूक्लियर, न्यूक्लियर की जब भी कोई टेस्टिंग की जाती है तो बहुत ही सिक्योर, बहुत ही सेफ और बहुत ही ज़्यादा मॉनिटरिंग करके तब की जाती है। लेकिन वही अगर मान लेते हैं कि आपको सपोज, uh, पी एस एल वी की आपको टेस्टिंग करनी है या फिर किसी ऐसी चीज़ की टेस्टिंग करनी है जो कि उतना डेंजरस नहीं है, this is simple and which can be handled easily, तो वो कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पर आप कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज होगी उतनी अच्छी सी। ठीक है, जैसे कोविड की वैक्सीनेशन के केस है, तो कोविड के वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीन सब लोग डेवलप कर रहे हैं, all are in their third stage, लेकिन थर्ड स्टेज के आगे that is the main task, that is the main challenge actually. ठीक है, इसके बाद आती है कम्युनिकेबिलिटी कि how the thing is, uh, using the communi-, mode of communication. अब मोड ऑफ कम्युनिकेशन भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, बल्कि काफ़ी ज़्यादा डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि कम्युनिकेशन कैसे हो रही है। अब जैसे माउथ पब्लिसिटी जो होती है वो सबसे ज़्यादा कारगर होती है, और वही दूसरे मोड जो होंगे वो भी अगेन होते हैं, बट इट ऑल डिपेंड्स कि किस तरीके का प्रोडक्ट है। ठीक है, आगे देखें तो रिलायबिलिटी के बारे में होता है कि how reliable the product is. तो रिलायबिलिटी ऑल डिपेंड्स कि अगर कोई चीज़ अच्छा होगा, जैसे चाइनीज़ के जो आइटम है, चाइना के जो आइटम होते हैं वो केवल इंडिया में ही नहीं बदनाम है, ये फॉरेन में भी अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर भी इक्वली बदनाम है। अब जैसे कि, अ, सपोज सिविल इंजीनियरिंग में एक चीज़ यूज़ होती है जिसको बिटुमिन बोलते हैं। सो बिटुमिन से ही आपकी रोड वगैरह जितनी भी कंस्ट्रक्शन होती है वो होती है बिटुमिन से। सो बिटुमिन अगर इंडिया में यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी जो मटेरियल और जो उसमें, अ, अ, चीज़ें यूज़ होती हैं वो भी चाइना से ही आती हैं।
और वही चाइनीज़ आइटम जो होती है वो यूरोपियन कंट्री में भी यूज़ होती है। इनफैक्ट यूरोप रोड कंस्ट्रक्शन के लिए Czech Republic is the I would say the best country to construct the roads. Road वहाँ पर काफ़ी अच्छी होती हैं और they are using rubber material for the flexibility. In fact आप लोगों ने देखा भी होगा कि यूट्यूब वगैरह पे देखा होगा आपने वीडियोस वगैरह कि यहाँ पर जो होती है पानी गिर रहा है एंड uh, जो रोड है वो उस चीज़ को सोख ले रही है। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज जो होती हैं वो चेक रिपब्लिक में ही बेसिकली अडॉप्ट होती हैं। तो इनफैक्ट वहाँ पर भी अगर आप जाते हैं सपोज एंड uh, वहाँ पर आप अगर आप जाएंगे वहाँ के लैब्स वगैरह में जाएंगे तो दे विल से कि चाइनीज़ आइटम भी जो होते हैं उतने ही पुअर होते हैं, but they are very cheap and that is why for the testing thing we are purchasing that. तो ये चीज़ें हो जाती हैं। बाकी जितने भी वहाँ पर लैब्स में जो भी एक्सपेरिमेंट्स वगैरह किए जाते हैं उसके बेसिस पे वो और रिलाई करते हैं चीज़ों पे। तो this is the reliability thing कि कोई भी चीज़ रिलायबल है या नहीं है, that is the thing. In fact Chinese goods have one advantage, पहले से ही पता होता है कि भाई चल गया तो ठीक है, नहीं चला तो भी ठीक है, and people know this and after knowing this they are purchasing. Why? Because of economic feasibility. चलिए खैर आगे देख लेते हैं। तो हमारे पास कुछ बैरियर्स हैं डिफ्यूज़न को लेकर के। क्या है बैरियर? कई सारे बैरियर हो सकते हैं। जैसे एक बैरियर होता है कि the diffusion of innovation is not at the same rate all over और ओवर ऑल द स्पेसेस। इसमें क्लाइमेट, फिजिकल जो बैरियर्स हैं वो भी एक बैरियर का काम करते हैं। अब इसमें सोशल फैक्टर या फिजिकल फैक्टर या इकोनॉमिक फैक्टर, हर तरीके का फैक्टर इसको इन्फ्लुएंस करता है और इसे ही जो है बेसिकली बैरियर बोलते हैं, जहाँ पर इंफॉर्मेशन पहुँच रही है but they are not getting adopted by the people, जो भी उस आसपास के लोग हैं। इसमें सबसे बड़ा फैक्टर होता है डिस्टेंस, और इस डिस्टेंस में इनफैक्ट लास्ट क्लास में हम लोगों ने बात किया हुआ था गुन्नार मिर्डल की थ्योरी के बारे में, क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी। डिस्टेंस जैसे जैसे बढ़ते आता है people are not adopting that thing and this is you can say an example. ठीक है, गुन्नार मिर्डल का एक कंसेप्ट जो होता है इसका एग्जाम्पल आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर डिस्टेंस जो होती है वो एक फैक्टर होती है जो एडॉप्शन में या डिफ्यूजन में हेल्प करती है। तो distance is such a barrier, interaction decrease with the increase in distance between the two area. अब इसमें फिजिकल फीचर्स भी होते हैं, जैसे मान लेते हैं कि माउंटेन है तो माउंटेन के क्रॉस बॉर्डर जो एक्सचेंज होती है वो नहीं हो पाती है, दे आर मतलब कह लीजिए कि जो होता है टफ होती है। अब जैसे India and Bhutan, both the country having a very good relation, लेकिन भूटान की कल्चर इंडिया में नहीं है, इंडिया की कल्चर भूटान में नहीं है। So this is also a kind of diffusion या फिर कह ले सकते हैं बैरियर टू डिफ्यूजन। ठीक है, A boundary between two antagonistic societies unable or unwilling to communicate with each other can be a barrier to the movement of innovations. Difficult terrain and ocean also have, uh, acted as a barrier of the diffusion, but they often deflect the path of diffusion rather than completely obstructing it. Clear?
Another in पर impenetrable barrier is cultural factor. अब जैसे मान लेते हैं कि इंडिया में ही देखेंगे आप तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स हैं। अब जैसे उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार, ये सारे स्टेट्स ऐसे हैं जो हिस्ट्री में अगर आप जाएँगे तो तीनों के तीनों मिलाकर के सिंगल स्टेट हुआ करता था, लेकिन फिर डिवीज़न किया गया, डिवीज़न के बाद कल्चरल डिवीज़न, कल्चरल डिवीज़न के बाद अल्टीमेटली यहाँ पर आज की डेट में आप देख सकते हैं कितना बड़ा गैप आ रखा है with respect to the culture. Even, uh, Orissa, uh, guys are not, uh, able to speak Hindi well. वही अगर बंगाल में जाएँगे तो बंगाली स्पीकिंग ज़्यादा है, they are not speaking Hindi. और वही बिहार में बगल में आ जाएँगे तो फ्लुएंट हिंदी है। सो, काफ़ी बड़ा एक कल्चर जो है, काफ़ी बड़ा एक बैरियर बन जाता है और उसमें भी लिंग्विस्टिक बैरियर काफ़ी बड़ा एक बैरियर है। ठीक है, गवर्नमेंट भी जो होती है इस तरीके का बैरियर बन सकती है क्योंकि वो बैन कर देती है चीज़ों को, and they are discouraging interaction with the foreign world and controlling media and literature flow. तो इस तरीके से भी जो होती है वो प्रॉब्लम आती है। Physical barrier such as water body, desert, swamps, ये भी जो होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। Especially the present day of easy communication, permeable barriers, international boundary similarly inhibit easy diffusion of innovation due to consideration of economy and socio-political factors. Diffusion is a selective process. Receiving cultural may accept some and reject other innovations. तो it all depends कि किस तरीके का कल्चर और कैसे उसे अडॉप्ट करना है। So this was all about, uh, uh, diffusion. आगे हमारे पास एक छोटा सा कंसेप्ट और आता है जिसको बोलते हैं डिसइनोवेशन, या इसी को आप बोल सकते हैं पैराग्मेटिक प्रोसेस। काफी इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट लिखने को आ सकती है, इस वजह से ध्यान से समझिएगा क्या चीज है ये। देखिए डिफ्यूजन के लिए हम लोगों ने एक चीज देख लिया, ग्राफ में आते हैं तो डिफ्यूजन के लिए एक चीज देख लिया कि ये आगे इंफॉर्मेशन बढ़ रही है, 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 ठीक है। इसके बाद क्या, क्या इंफॉर्मेशन बढ़ने के बाद केवल बढ़ते ही जाएगी या घटेगी भी? ऑब्वियसली घटेगी भी, और घटने के कारण से नई कोई इनोवेशन आएगी, वो अडॉप्ट होगी। तो जो घटने वाली चीज़ होती है इसी को बोलते हैं पैरकमे, या इसी को बोलते हैं डिस इनोवेशन। अब जैसे कंप्यूटर में देखेंगे तो we have different different processors, Pentium 4 हो गई, या फिर मान लेते हैं कि I three है, या फिर आई फाइव है, या आई सेवन है। जब तक पी फोर था तब तक it was the best processor, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, I three आया, I three आया तो इसकी फिर जो ये अप चल रहा था वो डाउन हो गया, because अब ये अप हो गया। उसी तरीके से आई फाइव ये अब अप हो गया तो ये डाउन हो गया, आई सेवन, फिर इस तरीके से चीज़ें हो रही हैं। सो इस तरीके का जो डिफ्यूज़न होता है उसको बोला जाता है पैराग्मेटिक प्रोसेस या फिर डिसइनोवेशन। ये बेसिकली तीन तरीके का होता है।
एक होता है जहाँ पर यूनिफॉर्म तरीके से आगे बढ़ता है और यूनिफॉर्म तरीके से ही गिर जाता है। यू कैन से कि एक तरीके से ये अपडेट है कि जैसे ही अपडेट मतलब आगे बढ़ेगा वैसे ही नीचे गिर जाएगा। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, यू कैन से क्लोथिंग्स ही ले लेते हैं। तो क्लोथिंग्स में क्या होता है कि कुछ समय तक चीज़ें रहती हैं फिर गायब हो जाती हैं, और यही वो यूनिफॉर्म अपसेट बोल सकते हैं। दूसरा टाइप होता है जहाँ पर इनोवेशन ये बढ़ने में तो काफ़ी, डिफ्यूज़न होने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन फिर अचानक से ख़त्म कर दिया जाता है, जैसे स्मोकिंग। स्मोकिंग एक समय पे काफ़ी ज़्यादा प्रमोट हुई थी, काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ी थी, लेकिन जब उसके इल इम्पैक्ट्स देखे गए तो उसको तुरंत ही रोक दिया गया, उसको तुरंत ही गिरा दिया गया, और इस तरीके से जो होती है वो आप देख सकते हैं गिरावट। सिमिलरली इनोवेशन बहुत तेज़ी से हुआ है, लेकिन उतना ही तेज़ी से उसकी गिरावट हो गई है, जैसे केमिकल वेपन्स, केमिकल वेपन्स, ठीक है, कि इसको बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, लेकिन जब इसके इल इफेक्ट्स दिख गए तो इसमें फिर कन्वेंशन ला दिया गया, धीरे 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 करके इसको जो है वो बंद कर दिया गया, इस पर इनोवेशन ख़त्म कर दी गई। तो इस तरीके से आप डिस इनोवेशन को भी देख सकते हैं, इसके तीनों ग्राफ को समझ सकते हैं। क्लियर। अब इसके बाद से आता है Haggerstrand Model. Haggerstrand जो है वो साहब थे हमारे, जिन्होंने बेसिकली कई सारे एरियाज में अपनी अपनी थ्योरीज दी हुई हैं, जैसे कि बिहेवियरल Geography, जो कि हम लोगों ने पर्सपेक्टिव में भी पढ़ा हुआ है, तो बिहेवियरल Geography को लेकर के भी इन्होंने अपनी बातें कही थी। इसके अलावा इन्होंने टाइम कंसेप्ट के टाइम Geography में भी इन्होंने अपनी बातें कही हैं, जिसको कि अभी हम लोग देखेंगे। इसके अलावा इन्होंने डिफ्यूज़न में भी अपना आइडिया दिया हुआ है, अपनी फिलॉसफी दी हुई है। तो जो डिफ्यूज़न में फिलॉसफी दी हुई है वो कहीं ना कहीं टाइम से ही रिलेटेड है हालाँकि, लेकिन खैर पहले डिफ्यूज़न के लिए देख लेते हैं उन्होंने क्या बोला है। हार्ड स्ट्रैंड, Haggerstrand, ये एक स्वीडिश जियोग्राफर थे और इन्होंने बेसिकली सब्सिडीज को किस तरीके से सब्सिडी जो होती है वो लोगों में बट रही है, लोगों में दी जा रही है, डिलीवर हो रही है, उसको स्टडी किया था इन्होंने। और ये बेसिकली एक रिसर्चर भी थे और साथ ही साथ गवर्नमेंट एजेंट भी थे, तभी ये गवर्नमेंट की जो सब्सिडी होती है उसको बेसिकली एनालाइज कर पाए थे। दैट वाज द थिंग. इनकी जो डॉक्टरल रिसर्च थी was on the cultural diffusion. So ये आप ध्यान में रखिएगा कि ये कल्चरल डिफ्यूज़न को देखेंगे, और कल्चरल डिफ्यूज़न कहीं ना कहीं सोशियो इकोनॉमिक पैरामीटर पर बेस्ड थी। 1969 में, 1969 में उन्होंने जो होता है एक पेपर पब्लिश किया था, नाम था इसका what about people in regional science, और ये बेसिकली यूरोपियन कांग्रेस और डेनमार्क वगैरह में जा करके दिखाए उखाए थे। तो खैर that is the different thing. What is important here, इनकी फिलॉसफी क्या थी। इन्होंने कहा the need to study the individual in order to understand social and group practice. आखिर में क्या है, लोग मिल करके क्या, जैसे कि फेस्टिवल, ये क्या है, सोशल एंड ग्रुप इवेंट है, ग्रुप प्रैक्टिस है। रिलीजन एक सोशल एंड ग्रुप प्रैक्टिस है।
तो most cultural geographers commonly now study everyday practice on an individualistic basis in order to understand large scale pattern, कि आखिर में कैसी चीज़ें बदल रही हैं, कैसे चीज़ें आगे स्प्रेड हो रही हैं, Diffusion कैसे हो रहा है। The study of just groups create a homogenization of reality and hides the truth. Clear? दूसरा जो इन्होंने कहा कि अब link between space and time, समझ में आया? देखिए स्पेस Geography और टाइम Geography को दोनों को लिंक ये कर रहे हैं, हालाँकि इनके इंटरलिंकिंग नहीं यहाँ पर समझ में आएगी, हम लोग उसको अभी आगे देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। फिलहाल अभी Diffusion को पॉइंट ऑफ व्यू रख करके सोचिए। A link between space and time that had previously been poorly developed historically, social scientists had treated time as relevant but external factor to spatial feature. लेकिन Haggerstrand का जो अर्ली वर्क था ऑन द इनोवेशन Diffusion, इन्होंने ये कहा कि दैट टू, मतलब कि जो स्पेस और जो टाइम फैक्टर है ये दोनों अलग-अलग जरूर है, लेकिन ये दोनों से मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर है। They have, uh, what, uh, Lefebvre would call a dialectical relationship. तो खैर ये जो चीज़ है वो अलग है, इसको ज़्यादा उतना समझ में नहीं आएगा, बट यहाँ से ये समझिए कि स्पेस और टाइम ये दो फैक्टर होते हैं जो कि अलग-अलग फैलते हैं, अलग-अलग तरीके से होते हैं, और ये आपको अभी जब टाइम Geography हम लोग डिस्कस करेंगे तो और बेटर तरीके से समझ में आएगी। फिलहाल अगर Haggerstrand के बारे में देखें तो इन्होंने डिस्कवर किया कि that innovation of all kinds tend to diffuse from their point of origin. किसी एक पॉइंट से कोई चीज़ स्टार्ट होगी और फिर वो आगे बढ़ते आएगी, जस्ट लाइक शैम्पेन। शैम्पेन जो है वो शैम्पेन एक जगह है जो फ्रांस में है, और वहीं से फिर ये जो शैम्पेन जो वहाँ पर अल्कोहल बनाई जाती थी, बबल वाली जो अल्कोहल बनाई जाती थी, वो बेसिकली यूरोप से स्प्रेड हुआ। स्प्रेड होने के बाद फिर आगे ऑल ओवर द वर्ल्ड ये बन गया है, जहाँ पर शैम्पेन को अपना जीआई टैग लेना पड़ गया, मतलब कि पेटेंट लेना पड़ गया है। ठीक है, फोर स्टेज वेव, जिस तरीके से अभी हम लोगों ने देखा है चारों स्टेज, उसी को फॉलो करते हुए ये जो एक पॉइंट से डिफ्यूज होती है कोई भी इनोवेशन, वो आगे पूरे कंट्री में, पूरे वर्ल्ड में फैल जाती है। In the primary stage, an innovation occur and gain acceptance at its point of origin. शुरुआती दिनों में वही पॉइंट ऑफ ओरिजिन पर रहता है, बाकी आगे जो होता है वो डिस्पर्स कर जाएगा और फिर वाइड लेवल पे स्प्रेड कर जाएगा। टर्शरी एज में it adoption begins to slow. फिर क्या होगा, आगे धीरे धीरे वो चीज़, अम, कम हो जाएगी, या फिर कह लीजिए कि वही जो आपकी डिस इनोवेशन वाली चीज़ है वो स्टार्ट हो जाएगी। हर चीज़ का अपना रीज़न होता है, हर एक चीज़ पुरानी होती है और उसमें अपडेट और न्यू इनोवेशंस आती हैं, और उसके थ्रू फिर जो होती है पुरानी चीज़ या तो ख़त्म हो जाती है, स्टॉप कर दी जाती है। इनफैक्ट अगर आप कार में भी देखेंगे तो हर साल एक नया मॉडल निकलता है और धीरे-धीरे क्या होता है कि पुराने मॉडल को फिर बंद कर दिया जाता है। इनफैक्ट जैसे मारुति 800 आज की डेट में देखने में आपको दिख जरूर जाएगी, बट उसके पार्ट्स नहीं मिलेंगे। So that is the thing. ठीक है, In final saturation stage the innovation approaches its maximum dispersal. क्यों? क्योंकि ये अपना जो कर्व है देखिए वो कुछ इस तरीके से आ चुका है, अब ये मैक्सिमम हो चुका है, अब इससे ऊपर ये नहीं जा सकता है। The simplicity of Haggerstrand model allows in terms to be precisely specified and simulated mathematically and measured empirically. Such studies confirm that diffusion and adoption of an innovation over time tend to form S-shape curve. देख सकते हैं आप S-shape curve बना हुआ है and they predicted by the model. Slow initial acceptance रहेगी, फिर रैपिड डिस्पर्सल होगा और फिर धीरे-धीरे जो होती है वो आसिम्प्टोट बनाते हुए इंक्रीज करेगा, यानी कि पैरेलल हो जाएगा एक तरीके से। That will be the thing, ठीक है। इनफैक्ट, uh, रोस्टोव के मॉडल को भी जब आप पढ़ेंगे तो कुछ इसी तरीके की बातें रोस्टोव भी कहते हैं कि पहले एक pre historic pre knowledge based एक, uh, लोगों के बीच में भावना रहेगी, मतलब सिटी के पास अपनी इंफॉर्मेशन रहेगी, फिर उसके बाद से एक टेक ऑफ से पहले एक स्टेज आती है जहां पर ये अडॉप्ट करता है और फिर टेक ऑफ हो जाती है, और वो टेक ऑफ स्टेज ही आप बोल सकते हैं कि एस शेप कर्व वो भी बनाता है। तो कहीं ना कहीं जो डिफ्यूजन है और जो रोस्टोव की थ्योरी है, both are kind of having the same philosophy. Clear? Haggerstrand model has been refined to include such factors as the level of communication between innovator and adopter. तो जो इनोवेट कर रहा है और जो अडॉप्ट कर रहा है उनके बीच में कम्युनिकेशन लेवल को ये बताते हैं। द कॉम्प्लेक्सिटी, अगर दोनों में कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा होगी तो ऑब्वियसली इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा कि इनोवेशन हो रही है but they are not getting diffuse to the adopters. तो degree of congruence between the innovation and existing system, real or perceived advantage of the innovation, even individual and social attitude towards change. तो ये देखना होगा। अब जैसे क्या होता है कि, अ, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेक्नोलॉजिकल चेंज किए जाते हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट किए जाते हैं, वो बेस्ड ऑन द जो भी लोगों को प्रॉब्लम फेस हो रही है, बेस्ड ऑन द फीडबैक ही चेंज किया जाता है। और वही चीज़ यहाँ पर भी इन्होंने बोला हुआ है कि कोई भी चीज़ पहले कम्युनिकेट करना चाहिए, इनोवेटर को हमेशा अडॉप्टर के साथ टच में रहना चाहिए and based on that only he should invent. Clear? आगे देखिए, there is a lot of criticism through this theory and that is very obvious thing, क्योंकि पहले तो बहुत सब्जेक्टिव है, दूसरा इनोवेटर और अडॉप्टर यहाँ पर जो मैथमेटिकल अप्रोच लेकर के इन्होंने एक, अ, सिंगल डायमेंशनल अपनी व्यू दी है, फिलॉसफी दी है, वो सही नहीं है, because it is again a psychological based, it is based on the behaviour. So diffusion of innovation theory is at best a descriptive tool and, uh, there is a doubt about the extent to which it can give rise to readily refutable hypothesis. Many of the element may be specified in the culture in which it was derived. अब जैसे नॉर्थ अमेरिका में And hence less relevant in for example East Africa या फिर ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में। अब जैसे मान लेते हैं कि कोई भी चीज़ अमेरिका में uh, बन रही है, कोई टेक्नोलॉजी बन रही है बेस्ड ऑन द एग्रीकल्चर मान लेते हैं, ऑब्वियसली वो ट्रॉपिकल कंट्री में नहीं आ सकती है क्योंकि वो टेम्परेट के हिसाब से बनाई गई है, टेम्परेट के हिसाब से उस चीज़ों के बारे में समझा गया है, बताया गया है। क्लियर? तो ये जो चीज़ होती है वो काइंड ऑफ डिस्क्रिप्टिव है और इस तरीके के डिफ्यूज़न को हम जनरलाइज नहीं कर सकते हैं। दूसरी चीज़, ये एक बिहेवियरल इन अप्रोच है। It all depends on the behaviour of the adopter whether it wants to और इट डजेंट वांट। ठीक है, इसके अलावा यू कैन से कि this is very descriptive approach, तो इसके मैथमेटिकल अप्रोच रखना भी एक तरीके से क्रिटिसिज्म ही है। इसके अलावा देखिए Test Series में एक क्वेश्चन था, जो हमारी Test Series है उसके एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था एंड uh, uh, आप भी उसके प्रैक्टिस कर सकते हैं। Like this is the question and taken from directly from the Test Series. Write short note on relocation and expansion diffusion. इसकी पूरी कहानी आपको इसी डिफ्यूजन से मिलेगी और यहीं से लिखना है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास आता है टाइम Geography का कॉन्सेप्ट। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी हमें स्ट्रांगली देखना भी है क्योंकि देखिए नया कंसेप्ट है एंड क्वेश्चन आ सकता है इस पर, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा। टाइम Geography का कंसेप्ट देखिए ऐसा नहीं है कि नया है, ये बहुत पहले से दिया गया है। जैसे इमैनुअल कांत के द्वारा भी इस टाइम Geography के बारे में डिस्कस किया गया था। इसके अलावा हैगर स्ट्रैंड को तो हम लोगों ने देखा है कि ये टाइम Geography के कंसेप्ट को डिस्कस कर रहे हैं। इसके अलावा भी हमारे पास कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी इस टाइम Geography के कंसेप्ट को दिया है। जैसे डेविस हो गए, इन्होंने भी टाइम के हिसाब से अपने अपने स्टेज को बताया है। पेंक हो गए, इन्होंने भी फेज बताया है, या फिर एलसी किंग बोल दीजिए, इन्होंने भी अपने टाइम Geography के हिसाब से ही चीज़ों को बताया है। तो टाइम Geography ऑलरेडी जो होती है ऑनगोइंग है कई सारे लोगों के वर्क में, जिसमें हम लोगों ने कई सारी चीज़ों को देख रखा है। ठीक है, एंड किंग के बारे में भी ले लेते हैं और पेंक भी ले लेते हैं और हैगर स्ट्रैंड तो है ही है। लेकिन टाइम Geography को अगर डिफाइन करें तो व्हाट इज़ द मीनिंग? तो टाइम Geography एक ऐसी अप्रोच होती है सोशल Geography में जो कि बेसिकली हैगर स्ट्रैंड के द्वारा ही इंट्रोड्यूस की गई थी। And this was basically behavioural approximation in which decisions about the behaviour and time are central point. इन्होंने कहा कि एवरी लिविंग पर्सन और every even every living organism deploy certain activity in certain sequence. जैसे कि इन्होंने एक एग्जांपल लिया था कि in general on a specific time of the day his work where they stay for a X hour a day before they go home, do the shopping और जितनी भी चीज़ें होती हैं वो करते हैं। इसी को बोला जाता है एक लाइफ पाथ। अब जैसे ज़िंदगी का अपना एक पाथ होता है, आदमी जन्म लेता है, फिर बच्चा रहता है, फिर बड़ा होता है, मैच्योर होता है, देन फिर आगे आ, आगे और भी जो होती है सेनाइल स्टेज में आता है और अल्टीमेटली डेथ हो जाती है। तो this is a kind of a time geography जहाँ पर आपकी पूरी लाइफ जो है एक साइकिल के फॉर्मेट में चलती है, in the format of birth and death. ठीक है, तो इसी तरीके की कई सारे पाथ होते हैं। जैसे हम लोगों ने लाइफ पाथ के बारे में बात किया, उसी तरीके से हर एक, हर एक आइटम का अपना एक सीक्वेंशियल पाथ होता है। जस्ट लाइक कि हर एक चीज़ की अपना एक टाइम बोला जाता है ना कि हर एक, हर एक चीज़ का अपना समय होता है, बस वही ये समय है। तो there are different kind of path, for example life path या फिर वीकली पाथ जो भी आप अपना हफ्तों का बनाते हैं, इसी तरीके से डेली शेड्यूल जो बनाते हैं वो डेली पाथ हो गया, and which shows the sequence of activities for a specific time period. तो हर एक समय के लिए आप जैसे आपने अपना शेड्यूल बनाया होगा कि इस टाइम पे ये करूँगा, दैट इज टाइम geography. ठीक है, very often the path of people are visually represented as as a prism in which the activity and time are shown. Changes in, for example, the mode of transport influence the prism because an actor can travel faster when the individual paths of person come together. You get a path bundle. In situation like that, uh, it is possible that spread effect appear. Spread effect are changes of, uh, your destination through these path bundle. और इस तरीके से तमाम चीज़ें लिखी गई हैं, पढ़ सकते हैं आप इसको, इसमें कुछ खास है नहीं, बस यही है कि टाइम फैक्टर के बारे में बताया गया है। But I would recommend you to watch Interstellar once. आपको जो ये टाइम डिमेंशन है वो काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। In fact, uh, uh, I would recommend you to watch two movies. One is Martian and another one is, uh, Interstellar, because ये दो ऐसी मूवीज हैं जिनका बेसिकली मूवी के जब पिक्चर हो गई थी, दिखा दिया गया था, जब मतलब पब्लिश हो चुकी थी, उसके बाद से नासा ने इन पर अपना एक आर्टिकल लिखा था, इन मार्शियन और इंटरस्टेलर दोनों पे लिखा था। इन्होंने ये कहा था, मतलब एंड ऑफ द कंक्लूजन यही था उसका कि नासा अब आगे इन मूवीज़ का यूज़ करेगी ताकि जो भी न्यू रिक्रूट्स या जो भी नए आते हैं, ट्रेनिंग आते हैं, तो पहले उनको फील दिलाने के लिए कि, अ, स्पेस में क्या चीज़ होती है and how exactly we are working, अ, अ, ये दोनों मूवीज जो होती हैं उनको दिखाई जाएँगी। और ये दोनों मूवी जितना हम बता नहीं सकते उससे अच्छा इन्होंने प्रेजेंट किया हुआ है। So that was the thing, इस वजह से रिकमेंड किया है आपको देखने के लिए भी। अब इन्होंने अपनी टाइम geography के लिए हैगरस्ट्रैंड ने कुछ एजम्पशंस लिए थे जो कि प्योरली सब्जेक्टिव हैं और रट्टा मारने वाले हैं। जैसे इन्होंने कहा कि देखिए हर एक फिजिकल एंटिटी की अपनी एक लाइफ होती है, चाहे वो लैंड फॉर्म हो, चाहे माउंटेन हो, चाहे कोई भी हो, सबकी अपनी एक लाइफ लिमिटेड फॉर्म होती है। इसके अलावा physical entities can not be in more than one place at the same time. अब जैसे इन्होंने ये कहा, मान लेते हैं कि आप अपने रूम में बैठे हुए हैं, आप at the same time Europe में नहीं हो सकते हैं, या एट द सेम टाइम आप हवा में नहीं हो सकते हैं, एट द सेम टाइम आप ऑस्ट्रेलिया में नहीं हो सकते हैं। सो एक चीज़ होती है, लेकिन इसमें एक्सेप्शन है क्या, थॉट।
दिमाग में एक थॉट कई लोगों के दिमाग में आ सकता है एक समय पे, so that is the different thing. अब इंटरनेट क्या है, इंटरनेट भी एक तरीके से क्या है कि हर समय कई जगहों पर फैला हुआ है, तो that is the thing, but they are not actually physical, that is, uh, you can say electromagnetic है, तो बात ही अलग हो गई, ठीक है। इसके अलावा physical entities are limited in the task they do. Physical entities भी जो होते हैं वो लिमिटेड होते हैं। ऑल टास्क, जितने भी टास्क होते हैं वो सब टाइम डिमांड करते हैं। इसके अलावा मूवमेंट जो होती है वो टाइम डिमांड करती है। No more than two object can occupy the same place at the same time, जैसा कि हम लोगों ने बात ही कर लिया। एवरी ऑब्जेक्ट और स्पेस हैज अ बायोग्राफी। हर एक बंदा, हर एक टाइम, हर एक जगह अपनी एक कहानी लेकर के रखा हुआ है, तो वो कहानी के बारे में हमें इसे अज्यूम करके रखा गया Haggerstrand के द्वारा। इसके अलावा देखिए कुछ कंस्ट्रेंट्स भी हैं टाइम geography के लिए जो कि Haggerstrand ने बताया था, जैसे कि Haggerstrand noted that individuals, individuals were not completely free to create their path. They had to stick to certain constraints like Haggerstrand noted. इन्होंने कहा कि an individual can never free himself from constraints. Haggerstrand therefore described three different types of constraints. क्या-क्या इन्होंने बताया? Capability constraint, coupling constraint and authority constraint. Capability का मतलब क्या होता है? नाम से ही आप समझ सकते हैं कि कैपेबल, कोई चीज़ किसी को करने से रोक रही हो उसी को बोलते हैं कैपेबिलिटी कंस्ट्रेंट। जैसे कि ह्यूमन लाइफ, जैसे एग्जांपल यहाँ पर लिखा गया है कि in daily life humans are committed to different things like eating, sleeping to function well. तो ये क्या है? कैपेबिलिटी एक तरीके से इनकी कंस्ट्रेंट है कि वो, अ, ज़्यादा समय तक वो जग नहीं सकते हैं, ठीक है, या फिर कह लीजिए सालों साल नहीं जग सकते हैं, तो दैट इज़ द थिंग। इसके अलावा कपलिंग कंस्ट्रेंट के बारे में है कि people are dependent from other peoples like machine, ठीक है, तो ये दूसरे लोगों पर भी डिपेंडेंट होते हैं to fulfill an activity. They are also dependent from possibilities within space. This is the result of, uh, human intersections. ठीक है, example of coupling constraint are example like cars and all that, ये सब चीज़ें। इसके अलावा लास्टली एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको बोलते हैं अथॉरिटी कंस्ट्रेंट, क्योंकि देखिए authority is the one that is going to ban और, uh, यू कैन से कि, uh, अप्लाई दोज थिंग्स। तो किसी भी चीज़ को रोकना है, चलाना है, क्या करना है, it all depends on the authority and that is the main constraint for this time geography. तो people are dependent from limited opening hour, laws, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वही आपकी अथॉरिटी पे बेस्ड हो जाती है। क्लियर? आगे बात करें तो क्रिटिसिज्म ऑफ टाइम geography के बारे में है, तो, अ, अगेन आप ये बोल सकते हैं कि this is very subjective thing, this is behavioural in nature and this is very, uh, you can say कि, uh, अनप्रिडिक्टिव नेचर की है। तो there are lot of criticism in, uh, time geography, but still ये पॉइंट ऑफ रिसर्च है, अभी चल रहा है and this is very important for your examination.
यहाँ पर अगर बातें कहें जो क्रिटिसिज्म है, criticism on time geography exist, uh, two main stream. पहला जो पॉइंट बताया गया वो है importance of the physical in time geography and therefore the absence of human thought and action. इसको पूरी तरीके से इग्नोर किया गया है, सोशल अंडरस्टैंडिंग को इग्नोर किया गया है, ठीक है। The other main criticism of time geography focus on the assumption that time and space are objective and transparent, but this is not so, ठीक है। Besides that, also the absence of race, gender, sexuality या फिर कह लीजिए जो भी सोशल पैरामीटर्स हैं उनको भी क्रिटिसाइज किया गया है। Time geography links space and time into a coherent framework and is suitable for detailed comparison of access level of different population group and of course, uh, are also some criticism about the approach in general. तो किस तरीके से ये आ रहा है, तो आप तीन चीज़ों के बेसिकली बारे में आप बोल सकते हैं। एक तो सोशल पैरामीटर को यहाँ पर उतना तवज्जो नहीं दिया गया, उतना इंपॉर्टेंस नहीं दी गई है। इसके अलावा this is very descriptive and this is behavioural, based on the behaviour, so you can not just say कि ये दिस इज सर्टेन थिंग। इसके अलावा जो होती है यहाँ पर आप ये बोल सकते हैं कि, uh, दिस इज़ वेरी लिमिटेड, ठीक है, कि लिमिटेड बहुत ज़्यादा है, इसके बारे में स्टडी करना भी लिमिटेड हो जाएगा। So this is all about, uh, time geography concept. इसके अलावा एक क्वेश्चन आप लिख सकते हैं कि write a short note on time geography.